हर्याडा के चुनावी रणकी लडाई का वक्त आ चुका है हर्याडा में 90 पिधान सभा सीटे है इन सभी सीटों पर एक चरण में 5 अक्टूबर को मतदान होगा 8 अक्टूबर को साफ हो जाएगा कि प्रदेश में किसकी सरकार बनने जा रही है हर्याडा में इस बार कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच मुख्य मुकाबला है बीजेपी और कॉंग्रेस के लावा जेजेपी, आईनल्डी, बीसपी, एसपी और आप पर भी सबकी नजर है राजधानी दिल्ली से सटा हर्याडा भी देश के संपन राज्यों में गिना जाता है ये उत्तर भारत का एक एहम राज्य है, इसकी भी राजधानी चंडीगड है हर्याडा की सीमा उत्तर में पंजाब और हिमाचल प्रदेश ते, तो दक्षिन और पशिम में राजस्थान राज्य से जुड़ी हुई है ब्रिटिश काल में हर्याडा पंजाब राज्य का हिस्सा हुआ करता था, साल 1986 में ये देश का सत्रुमा राज्य बना साथ के दशक में देश में हुई हरित क्रांति में हर्याडा राज्य का बेहद योगदान रहा था देश को खाद्यान संपन राज्य बनाने में हर्याडा का खासा योगदान था हर्याडा का भी इतिहास काफी पुराना है, हर्याडा में लोग सभा की 10 सीटे आती हैं और 2019 के चुनाव में BJP ने सभी सीटों पर जीत हासिल करते हुए सूपडा साफ कर दिया था लेकिन 2024 के चुनाव में BJP को जटका लगा जिसके बाद ये कहा जाने लगा कि शायद विधान सभाचुनाव में भी BJP को जटका लगे लेकिन ये कहना उचित नहीं होगा कि लोग सभाचुनाव की तरह विधान सभाचुनाव के भी नतीजे रहेंगे क्योंकि लोग सभाचुनाव राश्ट्रिय मुद्दों पर होता है और विधान सभाचुनाव में शित्रिय मुद्दे हावी रहते हैं अब इसका खुलासा तो 8 अक्टूबर को ही होगा कि हर्याडा की सत्ता का ताज किसके सिर सजेगा लेकिन उससे पहले अनुमानों और जनता के रुख को देखते हुए एकजिट पोल सामने आते हैं बता दे की 5 अक्टूबर को हर्याडा में शाम 6 बजे तक वोटिंग होगी और 6.30 बजे से एकजिट पोल की नतीजे आने शुरू हो जाएंगे एकजिट पोल में बताया जाएगा कि हर्याडा में इस बार कौन सी पार्टी की सीट पर जीत हासिल कर रही है सीटों के साथ साथ वोट प्रतिशत कि सीट पर कौन प्रत्याशी जीत रहा है ये भी बताया जाएगा इसे लेकर अमरुजला.com पर भी खास तयारी है अलग-अलग एजनसियों के एकजिट पोल के हर अपडेट आप हमारी वेबसाइट और यूट्यूब चैनल पर देख पाएंगे अब हम आपको बताते हैं कि आखिर कौन-कौन सी एजनसियां और न्यूज चैनल एकजिट पोल लेकर आने वाले हैं एकजिट पोल के नतीजों की लाइव स्क्रीमिंग आप न्यूज चैनलों, सोशल मीडिया और यूट्यूब पर देख सकेंगे हरियाणा में 5 अक्टूबर 2024 में विधान सभा की 90 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे 8 अक्टूबर को वोटों की गिरती होगी पिछले 10 साल से हरियाणा में बीजेपी की सरकार है बीते लोग सभा चुनाओ में बीजेपी को 5 सीटों का नुकसान हुआ था जबकि कॉंग्रेस 10 साल बाद 5 सीट जीत गई जेजेपी भी इस चुनाओ में चंदरशेखर आजाद की पार्टी के साथ चुनाओ लड़ रही है इंडियन नेशनल लोगदल यानि की इनेलो और बहुजन समाज पार्टी बस्पा ने विधान सभा चुनाओ के लिए गठबंधन का ऐलान किया है आम आदमी पार्टी भी इस बार हर्याडा में किसमत आजमा रही है अब देखना ये होगा कि हर्याडा की सत्ता का ताज किसके सिर सजेगा अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद